नमस्कार, आप सभी का JAN TV उत्तराखंड में स्वागत है। मैं हूं आपके साथ दीपिका जांगिड़। खबरों की शुरुआत करेंगे, उससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। राजभवन में सम्मान समारोह का आयोजन, उत्कृष्ट कार्य करने वाले अधिकारियों को किया पुरस्कृत। तो गणतंत्र दिवस के मौके पर राजधानी में परेड ग्राउंड की सुरक्षा व्यवस्थाओं के पुख्ता इंतजाम। नकल माफियाओं पर शिकंजा कसने की तैयारी में उत्तराखंड सरकार, संपत्ति जब्त करने का लाएगी कानून। नकल करने वाले अभ्यर्थी भी होंगे दस साल के लिए प्रतिबंधित। जोशीमठ आपदा में हेलंग बाईपास का भविष्य उत्तर निर्माण कार्य की आई I T Roorkee करेगी जांच। निर्माण से जोशीमठ को खतरा है या नहीं, सौंपेंगी रिपोर्ट। तो फरवरी में जोशीमठ जाएंगे राहुल गांधी। देहरादून में पुलिस ने फर्जी आधार कार्ड बनाने वाले अंतर्राज्यीय गिरोह का किया पर्दाफाश। C S C common service centre के संचालक ऑपरेटर को किया गिरफ्तार, जाली प्रमाण पत्र भी बरामद। पहाड़ों में बदला मौसम का मिजाज, ऊंचाई वाले इलाकों में जमकर बर्फबारी, बर्फ की चादर में ढकी चोटियां, निचले इलाकों में रिकॉर्ड तोड़ ठंड ने दी दस्तक। खबरें विस्तार से। राजभवन में सम्मान समारोह का आयोजन किया गया है, जिसमें राज्यपाल गुरमीत सिंह, मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के साथ में कई विभागों के अधिकारियों ने हिस्सा लिया। उत्कृष्ट कार्य करने वाले अधिकारियों को पुरस्कृत किया गया। बी आर ओ I T B P के साथ एन एच आई के साथ कई अन्य केंद्रीय एजेंसियों के अधिकारियों को सम्मानित किया गया। उनके कार्यों की सराहना की गई। राज्यपाल गुरमीत सिंह का कहना है कि उत्कृष्ट कार्य करने वालों को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया, ताकि दूसरे भी अधिकारी और कर्मचारी उत्कृष्ट कार्य करें। वहीं सम्मान पाने वाले अधिकारी और कर्मचारी भी सरकार की सराहना कर रहे हैं।
गणतंत्र दिवस के मौके पर राजधानी देहरादून में परेड और अन्य कार्यक्रमों के मद्देनजर राजधानी देहरादून के परेड ग्राउंड की सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम किए गए। एस एस पी दलीप सिंह कुंवर ने बताया कि गणतंत्र दिवस के मौके पर राजधानी देहरादून के चौक चौराहे पर सघन चेकिंग अभियान चलाया जाएगा। इसके साथ ही राजधानी देहरादून का परेड ग्राउंड परेड के समय पूरी तरीके से जीरो जोन में तब्दील कर दिया जाएगा। साथ ही वी वी I P movement की गाड़ियों को परेड ग्राउंड के चारों तरफ जाने की परमिशन होगी और आम जनता को पैदल मार्ग से ही परेड ग्राउंड में एंट्री मिलेगी। उन्होंने कहा, सुरक्षा के दृष्टिकोण से पी एच सी और पुलिस बलों की तैनाती परेड ग्राउंड के चारों तरफ कर दी गई है। सभी संदिग्ध वस्तुओं पर पुलिस की पैनी नजर रहेगी।
लेके जोरों शोरों से तैयारियां चल रही है। हमारे पास जो भी मैराथन को लेके परमिशन आई थी उनकी मैपिंग की गई है, ड्यूटियां लगाई जाएगी। आपके माध्यम से मैं सबको ये भी बोलना चाहूंगा कि स्टेट लेवल का जो छब्बीस जनवरी का सेलिब्रेशन है वो परेड ग्राउंड में होगा और वो बहुत ही भव्य रूप में होना है, इसलिए परेड ग्राउंड के चारों तरफ जीरो जोन रहेगा। राजपुर रोड चालू रहेगी, ई सी रोड चालू रहेगी, पर जितनी भी इंटरनल रोड्स है वो सारी रोड बंद रहेगी और सुबह के समय में मैराथन के कारण बहुत सारी मार्गों पे डाइवर्जन रहेगा।
सारी व्यवस्थाएं कर ली हैं उसमें, वहाँ सीटिंग अरेंजमेंट से लेकर के पूरा दस हमारी टीमें उसमें हैं, टोलियाँ वहाँ पर हैं जो परेड भव्य परेड का मतलब उसमें प्रतिभा करेंगे। और ग्राउंड के चारों तरफ जीरो जोन रहेगा। उस दिन जो है कोई गाड़ियाँ नहीं चलेंगी, केवल वी I P V I P गाड़ी को छोड़ करके। और उसका एग्जिट एंट्री और एग्जिट पॉइंट पर सब पर हम लोग पुख्ता पुलिस व्यवस्था करेंगे।
ज्यादा जानकारी के लिए मेरे साथ संवाददाता यशराज आनंद फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। यशराज, कल गणतंत्र दिवस और गणतंत्र दिवस की तैयारियों को लेकर उत्तराखंड जोर शोर से लगा हुआ। ऐसे में सुरक्षा की दृष्टि से बातचीत की जाए या फिर परेड ग्राउंड की बातचीत की जाए, क्या कुछ तैयारियां यहाँ पर की जा रही है?
ग्राउंड मैदान जहां से <clears throat> कल ध्वजारोहण किया जाएगा उसको पूरी तरीके से तैयार कर लिया गया है। लगातार गणतंत्र दिवस को, को देखते हुए लगातार अधिकारी भी यहां पर तैयारियों का जायजा ले रहे हैं। मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि अभी मैं परेड ग्राउंड में ही था जहां पर डी एम सोनिका और एस एस पी दलीप सिंह कुंवर दोबारा आए और यहां पर फिर से उसका जायजा पूरी तरीके से उन्होंने जायजा लिया। सबसे पहले तो जहां से स्टेज, जहां से जिस मंच से राज्यपाल गुरमीत सिंह के द्वारा ध्वजारोहण किया जाएगा उसके ऊपर उसको भी पूरी तरीके से जांचा गया। उसके ऊपर वहां से सी सी टी वी फुटेज भी लगे हैं, यहीं तक ड्रोन से भी उसकी निगरानी रखी जाएगी। वहीं यदि बात की जाए सबसे पहले ट्रैफिक की, ट्रैफिक व्यवस्था जो छब्बीस जनवरी को काफी ज्यादा देखने को मिलता है, तो यदि बात की जाए ट्रैफिक की <clears throat> तो परेड ग्राउंड के चारों ओर वो जीरो जोन का क्षेत्र रहेगा और वी I P और अधिकारी सर्वे अधिकारी सर्वे चौक से रोजगार तिहारा से कॉन्वेंट तिहारा की ओर दाहिने तरफ एक वी वी I P gate है जहां से वो एंट्री ले सकेंगे। और मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि army, paramilitary, police, home guard और प्रेस ये कार्यक्रम देखने आने वाले लोग rangers ground, Mangla Devi inter college और I R D T auditorium सर्वे चौक से आ, परेड ग्राउंड में पैदल प्रवेश करेंगे।
वहीं आ, सिटी बस की यदि बात की जाए तो उनके भी विक्रम और सिटी बसों के भी रूट को डाइवर्ट कर दिया गया है। रायपुर रूट से सभी विक्रम सहस्त्रधारा क्रॉसिंग से भेजे जाएंगे। तो इसी तरीके से सभी जगह से रूट का भी डाइवर्जन कर दिया गया है और सुरक्षा के दृष्टिकोण से भी लगातार निगाहें रखी जा रही है। यहाँ पर एल आई यू के भी अधिकारी आकर के समीक्षा ले रहे हैं कि सुरक्षा का इंतजाम किया जा रहा है। और दूसरे तरीके से मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि दिन रात यहाँ पर पुलिस कर्मी तैनात हैं परेड ग्राउंड की सुरक्षा के लिए। होम गार्ड के जवान को तैनात कर दिया गया है ताकि किसी भी तरीके से कोई भूल चूक ना हो। और जो भी यहाँ पर दर्शक देखने आएंगे उनके लिए ई रजिस्ट्रेशन की भी व्यवस्था की गई है, जो अभी तक में करीब एक सौ बीस लोगों ने परेड देखने के लिए अपना रजिस्ट्रेशन ई रजिस्ट्रेशन पर रजिस्टर्ड करवा लिया है। तो और उसके बाद कुछ पास की भी व्यवस्था की जा रही है जिसकी जांच पड़ताल की जाएगी। जब वो एंट्री होंगे, एंट्री गेट पर पुलिस के द्वारा जांच पड़ताल की जाएगी। तो पूरी तरीके से इस बात जी जी भव्यता बना दिया गया है।
जी यशराज, जी जी चलिए यशराज, बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी को साझा करने के लिए। जोशीमठ आपदा के बाद बद्रीनाथ धाम के लिए जोशीमठ के समीप बन रहे हेलंग बाईपास का भविष्य उधर अधर में लटकता नजर आ रहा है। सचिव आपदा प्रबंधन डॉक्टर कुमार रंजीत कुमार सिन्हा ने कहा कि हेलंग बाईपास के निर्माण काम को लेकर आई I T Roorkee को जांच दी गई है, जिसमें आई I T Roorkee के वैज्ञानिक जांच करके सरकार को बताएंगे कि हेलंग बाईपास के बनने से जोशीमठ को खतरा है या नहीं। सचिव आपदा प्रबंधन ने कहा कि वैज्ञानिकों को निर्देश दिए गए हैं कि वह जल्द से जल्द अपनी रिपोर्ट सबमिट करे, जिससे सरकार इस निर्माण को लेकर अंतिम निर्णय ले सके।
बी आर ओ के द्वारा बताया गया कि उनके द्वारा उनका जो पेरेंट डिपार्टमेंट है, जिनके जिनके माध्यम से रोड बन रही है, मॉर्थ के द्वारा विजिट की गई है और उन्होंने आई I T Roorkee की एक टीम भी बनाई है जो जाकर देखेगी। हमने कहा ये जी एस आई और आई I T Roorkee दोनों से दिखवा लें कि अगर रोड का कार्य प्रारंभ किया जाता है तो उसके कारण दूसरी ऊपर के हिस्से में कोई दिक्कत तो नहीं आ सकती है। तो जैसे उनकी रिपोर्ट आएगी तो उसके बाद कार्य प्रारंभ करने के संबंध में विचार किया जाएगा।
क्या सर कोई टाइम बाउंड दिया उन्होंने, मतलब कि अपनी रिपोर्ट देगा?
देखिए, अब तकनीकी संस्था है, उनका जांच करने का तरीका है, टाइम बाउंड करना थोड़ी उनके लिए भी दिक्कत होती है, तो हम उनको समय में बांधना नहीं चाहते।
प्रदेश में नकल माफियाओं के खिलाफ सख्त कार्रवाई करते हुए सरकार ने बड़ा कदम उठाया। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का कहना है कि उत्तराखंड सरकार जल्द ऐसे कानूनों को लाने जा रही है जिसमें नकल कराने वालों की संपत्ति को जब्त किया जाएगा, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। नकल किसी भी तरह से हो उसको लेकर सरकार सख्त कानून ला रही है। वहीं मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का कहना है कि नकल करने वाले अभ्यर्थियों के खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी, उन्हें दस साल के लिए प्रतिबंधित किया जाएगा। ऐसे में उत्तराखंड सरकार नकल को रोकने के लिए सख्त कानून बनाने जा रही है।
ज़्यादा कठोर कानून होगा। नकल के क्षेत्र में परीक्षाओं में पर्चा लीक, नकल करवाना, पेन ड्राइव से नकल करवाना या जितने भी हथकंडे हो सकते हैं, पेपर सेट करना, और जो लोग उसमें संलिप्त पाए जाएंगे उसमें एक तो उनकी संपूर्ण जो संपत्ति होगी वो जब्त की जाएगी और साथ ही साथ यह प्रावधान भी कर रहे हैं कि जो लोग भी जो अभ्यर्थी के नाते परीक्षा देने वाले हैं और उसमें पकड़े जाएंगे तो अगले दस सालों तक वो किसी परीक्षा में भाग नहीं ले पाएंगे।
और इस खबर पर ज्यादा बातचीत के लिए मेरे साथ संवाददाता हिमांशु बरमोला फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। हिमांशु, नकल करने वालों पर अब उत्तराखंड सरकार सख्त होती हुई दिखाई दे रही है, जहां पर नकल करने वालों को लेकर एक बड़ा कानून जिसमें उनकी संपत्ति जब्त करने की बात यहां पर सामने आ रही है। क्या कुछ पूरी जानकारी इस कानून को लेकर?
जी, निश्चित रूप से मैं आपको बताना चाहता हूं कि पटवारी पेपर लीक मामले के बाद अब जो धामी सरकार है वो एक्शन मोड में है और सबसे बढ़िया बात ये रही कि अब एक्शन मोड दिखाई भी देता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि अब जल्द ही कानून में तब्दील होने वाला है। और धामी सरकार ने प्रदेश में ये भी दावा किया है कि सबसे सख्त जो नकल विरोधी कानून है उसे लाया जाएगा और साथ ही नकल करने वाले और उससे जुड़े जो तमाम लोग होते हैं उनको लेकर एक सख्त बयान भी दिया है कि परीक्षा में जो नकल करते पाए जाने वाले हैं उनकी पूरी संपत्ति जो है वो कुर्क कर दी जाएगी। इसके साथ ही परीक्षा देते समय जो भी नकल करते पकड़े जाएंगे वो आने वाले दस सालों के लिए किसी भी परीक्षा में शामिल नहीं हो सकेंगे। और इसके लिए नकल विरोधी कानून में प्रावधान अब जो करने जा रही है उसको लेकर कैबिनेट में भी पास किया जाएगा। साथ ही साथ कैबिनेट में इसकी इस कानून को लाने की जो है वो तैयारी हो चुकी है और इससे जुड़े ड्राफ्ट को भी जल्द अगले विधानसभा सत्र में इसे विधेयक के रूप में पेश भी किया जा सकता है। जी।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी को साझा करने के लिए। देहरादून, जिसे भारत में शिक्षा हब के रूप में जाना जाता है, जहां देश के कई प्रतिष्ठित शिक्षण संस्थान मौजूद हैं, वहीं कुछ लोग शिक्षा के नाम पर बाजारीकरण करने से गुरेज नहीं कर रही हैं। शिक्षा का व्यवसायीकरण करने में लूसेंट पब्लिक स्कूल देहरादून का नाम सबसे ज्यादा अव्वल है। वहीं जब बाल संरक्षण आयोग के अध्यक्ष गीता खन्ना को इस बात की जानकारी मिली तो उनकी टीम लूसेंट पब्लिक स्कूल पहुंची, जहां पर उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि लूसेंट पब्लिक स्कूल के प्रिंसिपल बिहार से ताल्लुक रखते हैं, इसलिए बिहार झारखंड के बच्चों की संख्या यहाँ काफी अधिक है। इन बच्चों को सी बी एस ई में रजिस्ट्रेशन कराने के नाम पर लूसेंट पब्लिक स्कूल में एडमिशन कराया गया। उनसे रजिस्ट्रेशन फीस भी ले ली गई, लेकिन उनका सी बी एस ई में रजिस्ट्रेशन ही नहीं करवाया गया। जब बच्चों के प्री बोर्ड और बोर्ड के एग्जाम शुरू हुए तो कुछ बच्चों ने पाया कि उनका रजिस्ट्रेशन ही नहीं हुआ, तब वो बच्चे अपने शिक्षकों के साथ आयोग तक पहुंचे।
में तो हद ये हुई कि बच्चों को लाया गया और ये कह के लाया गया कि आपका सी बी एस ई में रजिस्ट्रेशन होगा, उनसे रजिस्ट्रेशन फीस ले ली गई, पर उन्हें रजिस्टर ही नहीं कराया गया। और जब कुछ बच्चों के पेपर शुरू हुए, प्री बोर्ड एग्जाम्स और बोर्ड एग्जाम प्रैक्टिकल शुरू हुए, तो वहाँ पे उन्होंने पाया कि यार हमारा तो नाम ही नहीं है लिस्ट में। और तब वो बच्चे अपने एक टीचर के साथ आयोग तक आए। हालांकि आयोग की रिकमेंडेशन पे उनमें से बयालीस बच्चों को सी बी एस ई में एग्ज़ाम देने का मौका मिल गया है, पर ये एक सांठगांठ है और इसके लिए हमें अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट्स, डिफेंस इंस्टीट्यूट्स के लिए एक नियमावली
ने एक प्रेस वार्ता कर बताया कि सेलाकुई क्षेत्र के अंतर्गत C S C common service centre में कई व्यक्तियों के जन्म पत्र फर्जी वेबसाइटों के आधार पर तैयार किए जा रहा था। इन जाली जन्म प्रमाण पत्रों के आधार पर नए आधार कार्ड और अन्य पहचान पत्र बनाए जा रहे थे। जब इसकी सूचना एस टी एफ को मिली तो एक टीम का गठन कर सेलाकुई क्षेत्र में जांच के लिए भेज दिया। जांच में पाया गया कि सी एस सी सेंटर भी इस प्रकार की गतिविधियों में संलिप्त है, जिसके बाद एस टी एफ टीम के ने सेंटर में छापा मारकर उसके संचालक ऑपरेटर को गिरफ्तार किया। छापे के दौरान आधार सेंटर से कई व्यक्तियों के विभिन्न राज्यों के सरकारी चिकित्सालय की मोहर के साथ जारी किए गए लोगों के जाली प्रमाण पत्र भी बरामद हुए। इसके अलावा छब्बीस व्यक्तियों के आधार कार्ड भी बरामद हुए हैं।
नेटवर्क चला रहे थे। इनका प्राइमरी फोकस जो था, जो फैक्ट्री में काम करते हैं अंडर एज के बच्चे, उनकी जन्मतिथि में चेंज करके उनको मेजर दिखाकर उस आधार पर उनको आगे एम्प्लॉयमेंट मिल रहा था। और जो इसमें वेबसाइट का पता चला है जिसके माध्यम से फर्जी बर्थ सर्टिफिकेट बना रहे थे, एक पैन इंडिया वेबसाइट है जिसका कि कई अलग अलग राज्यों में संचालन हो रहा है। इससे ऑल ओवर इंडिया कहीं का भी बर्थ सर्टिफिकेट, फर्जी बर्थ सर्टिफिकेट बनाया जा रहा था। तो इस संबंध में सेलाकुई थाने में मुकदमा दर्ज करा दिया गया एस टी एफ की तरफ से और उसमें आगे वहाँ से विवेचना की जाएगी।
ए आई सी सी के पूर्व महामंत्री मोहन प्रकाश ने प्रदेश कांग्रेस कमेटी में प्रेस वार्ता की। प्रेस वार्ता के दौरान मोहन प्रकाश ने केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। मोहन प्रकाश ने कहा कि केंद्र की मोदी सरकार का लक्ष्य है कि गरीबों को लूटो और अपने पूंजीपति मित्रों को छूट दो। मोहन प्रकाश ने कहा कि केंद्र की मोदी सरकार ने देश पर एक सौ पचपन लाख करोड़ का कर्ज डालने का काम किया है। केंद्र सरकार पर हमला करते हुए मोहन प्रकाश ने यह भी कहा कि केंद्र सरकार देश के सार्वजनिक उपक्रमों को भी अपने मित्र कारोबारियों को बेचने का काम कर रही है। वहीं कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा को मोहन प्रकाश ने ऐतिहासिक यात्रा बताते हुए कहा कि भारत जोड़ो यात्रा देश की अब तक सबसे बड़ी यात्रा सिद्ध हुई है।
और इसमें चाहे किसान हो, चाहे नौजवान हो, चाहे छोटा व्यापारी हो, ये सारे जो वर्ग हैं, कर्मचारी हो, सब परेशान और बेहाल हैं। महंगाई जो देश में है वो सिर्फ और सिर्फ सरकार के द्वारा प्रायोजित है, क्योंकि जो आटा जैसी चीज पर, दूध जैसी चीज पर छाछ जैसी चीज पर भी जी एस टी लगाई हुई है। किसान जिन चीजों का उपयोग करता है अपनी खेती के लिए, उन सारे चीजों पर भयंकर जी एस टी लगी हुई है। तो जो सरकार के द्वारा प्रायोजित महंगाई है, और वो इसलिए है कि उनका लक्ष्य है गरीबों से लूटो और अपने पूंजीपति मित्रों को छूट दो।
छब्बीस जनवरी से कांग्रेस की हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा का शुभारंभ होने जा रहा है, जिसको लेकर कांग्रेस जन काफी उत्साहित भी नजर आ रही हैं। वहीं कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा ने कहा कि कल से शुरू होने वाली कांग्रेस की हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा में वह खुद देहरादून में मौजूद रहेंगे। इसके बाद वह हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा में शामिल होने के लिए हरिद्वार जाएंगे। करण माहरा ने कहा कि कोऑर्डिनेशन कमेटी के अंतर्गत छह सदस्यों को नियुक्त किया गया है। इसके साथ ही करण माहरा ने बताया कि पांचों लोकसभा सीटों के लिए प्रभारियों और प्रवेशकों की नियुक्ति की गई है।
कल एक साथ हर ब्लॉक मुख्यालय से इसकी शुरुआत होनी है और जो ग्राम लेवल तक जाएगी। हम लोग भी देहरादून में कुछ जगहों में खुद भी उपस्थित रहूँगा कल के दिन, और परसों मैं फिर हरिद्वार के कुछ क्षेत्रों में हूँ। और सभी नेताओं को इसमें लगाया गया है। इसमें दो कमेटियां बनाई गई हैं, जिसमें पूरे प्रदेश के लिए जो कोऑर्डिनेशन कमेटी है उसका चेयरमैन मैं हूँ। साथ में छः वरिष्ठ नेतागण भी हैं, जिसमें हरक सिंह रावत, रंजीत रावत जी, डॉक्टर जीत राम जी, काजी निज़ामुद्दीन जी और ब्रह्मस्वरूप ब्रह्मचारी जी और मनोज तिवारी जी।
कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा और कांग्रेस के अन्य सभी दिग्गज नेता कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होने के लिए जम्मू पहुंचे थे। इस दौरान भारत जोड़ो यात्रा में जोशीमठ आपदा को मुख्य बिंदु में रखा गया। वहीं कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा ने बताया कि राहुल गांधी ने जोशीमठ आपदा को बेहद गंभीरता से लिया, जिसके तहत उन्होंने पूर्व में ही दो जूलॉजिस्ट और एक पर्यावरणविद को जोशीमठ में अध्ययन के लिए भेजा। इसके बाद कांग्रेस के उत्तराखंड प्रभारी देवेंद्र यादव सहित सभी बड़े नेता जोशीमठ आपदा के तहत सरकार के राहत और बचाव कार्यों की समीक्षा के लिए जोशीमठ के साथ ही कर्णप्रयाग भी पहुंचे। करण माहरा ने कहा कि राहुल गांधी जोशीमठ आपदा को लेकर बेहद संजीदा हैं।
राहुल जी ने दिखाया, शुरू में उन्होंने दो जूलॉजिस्ट और एक पर्यावरणविद जी को बुलाया था और उन्होंने काफ़ी डिस्कशन किया। And he was regularly touch with us. और उन्होंने देवेंद्र यादव जी को भी भेजा था और कुछ सीनियर्स को भी भेजा था जो जिन्होंने जोशीमठ, कर्णप्रयाग इत्यादि के दौरे भी किए। और कल उनका वार्तालाप का जो मुख्य था वो इस बात को लेकर था कि इसरो की रिपोर्ट, जिसका बेनिफिट इस चीज़ के लिए लिया जाना चाहिए था कि हम कैसे प्रिवेंट करने के लिए स्टेप्स उठाएं और लोगों को मदद कर सकें।
अल्मोड़ा जिले के विकासखंड लमगड़ा में भाजपा नवनियुक्त मंडल अध्यक्ष लमगड़ा खीम सिंह बिष्ट का भाजपा कार्यकर्ताओं ने एड़ी मंदिर छड़ोजा के प्रांगण में स्वागत समारोह आयोजित किया। स्वागत समारोह का संचालन भाजपा नेता मदन रावत ने किया। भाजपा कार्यकर्ता ने नवनियुक्त मंडल अध्यक्ष का फूल माला पहनाकर मिठाई खिलाकर स्वागत किया। खीम सिंह बिष्ट ने कहा, पार्टी ने मुझे जो जिम्मेदारी सौंपी है उसे बखूबी निभाएंगे और मंडल के सभी कार्यकर्ताओं को साथ लेकर भाजपा के विकास कार्यों को जन जन तक पहुंचाने का काम करेंगे। उन्होंने कहा, अपने कार्यकाल को बेहतर करने, क्षेत्र के विकास को आगे बढ़ाना मेरी प्राथमिकता रहेगी।
विधायक प्रत्याशी जिला एवं शीर्ष राज्य के शीर्ष नेतृत्व का आभारी कर हूं कि मुझ जैसे एक सामान्य कार्यकर्ता को आज भारतीय जनता पार्टी लमगड़ा मंडल अध्यक्ष की जिम्मेदारी दी। मैं आपको ये एक सुनिश्चित करता हूं कि मैं तहे दिल से इस मंडल का कार्यभार बहुत अच्छी तरह संगठन को आगे बढ़ाने के लिए संगठन की रीति नीति को आगे बढ़ाऊंगा और बहुत सभी लोगों को अपने साथ लेके चलूंगा।
इन सभी खबरों के साथ फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।